Hello friends, our Dy Institute for Learning channel has decided to start a new subject that is social studies. So me as your new SST teacher going to teach you social science. जैसा कि ये आपका पहला पार्ट है पूरे चैप्टर में सोशल स्टडीज़ के, तो पूरे टेंथ क्लास में सोशल स्टडीज़ फोर पार्ट्स में डिवाइडेड है, जो कि है हिस्ट्री, पॉलिटिक्स, इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी। मैंने प्लान बनाया कि सबसे पहले हम लोग पॉलिटिक्स को कवर करेंगे, उसके बाद इकोनॉमिक्स, उसके बाद ज्योग्राफी, देन लास्ट हिस्ट्री। अगर पॉलिटिक्स के लेक्चर के दौरान किसी भी स्टूडेंट्स को किसी और पार्ट का कोई चैप्टर चाहिए होगा तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, उसके लिए कुछ टेम्परेरी वीडियोस भी मैं अपलोड कर दूंगी। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग पहला चैप्टर पॉलिटिक्स का, जो कि है power Sharing. पहले चैप्टर का नाम power Sharing. ओवरऑल पूरे पॉलिटिक्स में टोटल आठ चैप्टर्स हैं, तो हम लोग सबसे पहले पहले चैप्टर को कवर करेंगे। तो पहले चैप्टर का नाम है power Sharing. Power Sharing का ये इंट्रोडक्टरी पार्ट होगा। जैसे कि power Sharing के अगर हम लोग वर्ड पे जाते तो उसका मतलब होता क्या है। Power Sharing मतलब यहाँ सिंपली बात हो रही है कि पावर को हम लोग शेयर कर रहे हैं, वो कहाँ कर रहे हैं, अलग-अलग इंस्टीट्यूशन में कर रहे हैं। तो शेयर जो हो रही पावर उसका कुछ क्राइटेरिया भी होगा। तो वैसे ही वो फिलहाल इस चैप्टर में हमें नहीं कवर करना है, लेकिन कुछ सिंपल पॉइंट आप लोग जान लीजिए। जो क्राइटेरिया होता है पावर को शेयर करने का वह ये है कि कोई भी इंस्टीट्यूशन क्या काम करती है, किस जगह पे काम करती है, उसी अकॉर्डिंग पे पावर को डिवाइड किया जाता है उनमें। अगर हम लोग इस चैप्टर के ओवरव्यू पे आते हैं तो ओवरव्यू का इम्पोर्टेंस क्या होता है। ओवरव्यू का इम्पोर्टेंस क्या होता है कि अगर हम लोग कोई चैप्टर पढ़ते हैं वो भी फर्स्ट टाइम, तो हमें काफ़ी प्रॉब्लम होती है। अगर हमें उस चैप्टर में ये पता चल जाए कि आखिर उसके अंदर क्या है, तो हमें उस चैप्टर का, अ, पढ़ने में काफ़ी ज़्यादा आसानी हो जाती है। जैसा कि लास्ट टाइम हम लोगों ने देखा था कि कोई भी पावर किसी एक इंस्टीट्यूशन के साथ नहीं होती है, वो अलग-अलग इंस्टीट्यूशन में उनके नीड, उनके वर्क, उनके एरिया ऑफ रूलिंग, अ, के अकॉर्डिंग पे डिवाइड होती है। तो ये हमें पता है। जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया में लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी के पास अलग-अलग पावर होती है, उनके अलग-अलग वर्क्स होते हैं। तो कुल मिला के हमें क्या पढ़ना है इस चैप्टर में, what we have to study in this chapter. तो पहला है हम लोग को पढ़ना है बेल्जियम और श्रीलंका के बारे में। बेल्जियम और श्रीलंका में हम लोग यह पढ़ेंगे कि ये दोनों कंट्री कैसे, अ, डील करती हैं power Sharing में, यानी कि ये कैसे अपने इंस्टीट्यूशन में पावर को शेयर करती हैं, क्या-क्या ये रूल्स और रेगुलेशन को अपनाती हैं। और उसके बाद हम लोग कुछ इसका मोरल निकालेंगे, क्या कंक्लूजन रहा इन दोनों स्टोरीज से। उसके बाद हम लोग का थर्ड टॉपिक रहेगा कि power Sharing हमें, मतलब power sharing, why power sharing is desirable. And last but not least हम लोग पढ़ेंगे फॉर्म्स ऑफ power Sharing. उसके साथ बीच-बीच में हम लोग कुछ क्रिंजी क्वेश्चन के साथ गेम खेलेंगे और हम आपको नोट्स भी वीडियो के लास्ट में प्रोवाइड कर देंगे और ncert क्वेश्चन भी आप लोग को सॉल्व करवा देंगे। तो आज का बस वीडियो इतना ही। आप लोगों को अगर कोई भी प्रॉब्लम हो इस चैप्टर में या आप लोग को कोई आइडिया देना हो कि कैसे स्टार्ट किया जाए तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और ये आपका इंट्रोडक्टरी पार्ट था। So will meet as soon as possible in next video. So तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।